तो फाइनली लगातार कई दिनों से ऐसा लग रहा था कि भाई Market में सब कुछ अच्छा नहीं जा रहा है, सब कुछ अच्छा नहीं चल रहा है, Market में वॉलेटिलिटी देखने को मिल रही थी। लेकिन फाइनली अगर फ्राइडे की बात करूँ तो फ्राइडे को Market ने अपनी औकात दिखला दी और कई जगहों पे भारी भारी गिरावट देखने को मिल गई। देखिए, सबसे पहले अगर मैं गिरावट की बात करूं और उसके अलावा और भी बहुत सारे डिटेल्स के ऊपर हम आज इस video में बात करने वाले हैं कि अभी आपको पैसे बचा कर रखना है, क्योंकि गिरावट इतना ज़रूरी नहीं है कि इतने पर ही रुक जाए, हो सकता और भी गिरावट हो सकती है, क्योंकि इसके कई रीज़न हैं। ये सारी चीज़ें अभी आपको मैं डिटेल्स में बताने वाला हूँ। साथ ही साथ अगर आप सेक्टरल एंड थेमेटिक फंड में निवेश कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा गिरावट आपको किस तरह के सेक्टरल फंड में देखने को मिल सकते हैं। तो video यकीनन बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। एक लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। देखिए, सबसे पहले हम कुछ आंकड़े देख लेते हैं जल्दी जल्दी में, उसके बाद फिर हम आगे की बातें करेंगे। सबसे पहले अगर निफ्टी को अगर देखें, जो देश की 50 बड़ी कंपनीज हैं, उन कंपनियों का अगर ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पर 1.09% की गिरावट हुई है, समझ रहे कि नहीं। सेंसेक्स 30 को अगर देखें, जो देश की जो बड़ी 30 कंपनीज हैं उनका एक बास्केट है, समझ रहे कि नहीं, वहाँ पर अगर देखा जाए तो 0.91% की गिरावट हो रखी है। उसके बाद बीएसई स्मॉल कैप, भाई साहब यहाँ पर 2.22% की गिरावट होकर रखी हुई है। और बीएसई मिड कैप की अगर बात करें तो 2.31% की गिरावट होकर रखी हुई है, समझ रहे हैं। जब ये चीज़ मैंने देखा तो मुझे लगा कि भाई Market में गिरावट क्यों हो रही है, आखिर इसके पीछे का रीज़न क्या है। इन चीज़ों को मैंने थोड़ा ढूंढने की कोशिश की तो मुझे लगा थोड़ा सा नज़र ग्लोबल इंडाइसेस पे भी डालना ज़रूरी होता है। तो मैंने देखा तो मैंने देखा कि भाई यूएस की जो Market है डो जोन्स फ्यूचर, यहाँ पर भी गिरावट हो रखी है। उसके बाद नेस्डैक की अगर बात करें तो वहाँ पर भी 0.81% की गिरावट है। और यहाँ पर डो जोन्स फ्यूचर में nine point five, ए, सॉरी, ए, zero point nine five percent की गिरावट हो रखी है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, समझ रहे हो। उसके बाद डो जोन्स में 0.93% की गिरावट है और एस एंड पी 500 में 0.71% की गिरावट हो रखी है। तो यहाँ पर सर मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि देखिए, गिरावट भारत में सिर्फ नहीं है, भारत के अलावा अगर हम यूएस की बात करें तो वहाँ पर भी गिरावट है। ये अलग बात है कि यूएस की Market में कम गिरावट है और भारत की Market में हमारे यहाँ कुछ ज़्यादा गिरावट है। और ज़्यादा गिरावट आपको स्मॉल कैप में देखने को मिल रहा है, जैसा कि यहाँ पर दिख रहा है आपको, मैंने अभी आपको बताया है, समझ रहे कि नहीं, स्मॉल कैप में। अब देखिए, ये चीज़ मेन मुद्दा नहीं है, मेन मुद्दा ये है कि भाई Market क्यों गिरी है, ये मेन मुद्दा है। देखिए, Market सिंपल सी बात है, अभी आपको पता है, और इससे पहले की एक video मैंने कहा भी हुआ था जिसमें मैंने बजट वगैरह को लेकर बात किया हुआ था। आ, मैं उसका भी लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन में रख दूंगा, आप उस video को देखिएगा। तो उस टाइम पे मैंने उस video में भी कहा हुआ था कि देखिए, हो सकता है कि Market में थोड़े बहुत गिरावट देखने को मिल सकते हैं आपको, समझ रहे हैं कि नहीं। अब थोड़े बहुत के गिरावट देख, देखने को मिलेंगे तो वहाँ पर आप उसका फ़ायदा उठा सकते हैं, वहाँ पर आप निवेश कर सकते हैं। लेकिन गिरावट, अब निवेश कितना करना है ये भी मैंने कहा हुआ था कि भाई निवेश आपको उसी हिसाब किताब से करना है जिस हिसाब किताब से गिरावट होगी उसी हिसाब किताब से आपको निवेश करना है। दो परसेंट, ढाई परसेंट, पौने दो परसेंट, इस तरह से अगर Market गिरती है तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा मोटा पैसा लगाने की ज़रूरत नहीं है, समझ रहे कि नहीं। और यहाँ पर अगर आप मुझे अभी इस video में देख रहे हैं, इस video को अगर आप वॉच कर रहे हैं तो अभी भी अभी आपको मैं कहूँगा कि मोटा पैसा Market में लगाने की ज़रूरत नहीं है। अभी आपको क्यों ज़रूरत नहीं है, इसके पीछे का रीज़न है भाई, समझ रहे हैं कि नहीं। अभी आ, हम और भी आगे बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले अगर हम इसकी बात करें कि मोटा पैसा अभी आपको Market में क्यों नहीं लगाना है। देखिए तेईस जुलाई जो है ना, तेईस जुलाई, तेईस जुलाई तक के अभी आपको पैसे बचा कर रखना है। क्यों पैसे बचा कर रखना है? अभी जो ये गिरावट हुई है ना, ज़रूरी नहीं है Market यहीं पर रुक जाए, और मुझे नहीं लगता है कि रुकेगा। मुझे तो ऐसा लगता है कि मंडे को जो Market खुलने वाली है ना, मंडे को और भी ज़्यादा करेक्शन देखने को मिल सकते हैं, और भी ज़्यादा थोड़ी बहुत गिरावट हो सकती है, या ज़्यादा भी गिरावट हो सकती है, कुछ फिक्स कहा नहीं जा सकता है। फाइनली गिरावट हो सकती है, ये मानकर चलिए आप। तो वहाँ पर आपको पैसे रखकर इसलिए चलना है ताकि आपको मौका जो मिलेगा ना, मंडे के, मंडे को आपको जो मौका मिलेगा ना, उसका आप बेहतरीन तरीके से फ़ायदा उठा सके। इसलिए अभी आपको पैसे बचा कर चलना है, समझ रहे कि नहीं। अब देखिए lumpsum आपको वहां पर करना है, समझ रहे हैं। अब यहां पर एक चीज़ ज़रूरी बात यह आती है कि सेक्टोरल एंड थीमेटिक फंड में कई सारे लोग हैं जो ये कमेंट कर रहे हैं कि भाई हमारे सेक्टोरल एंड थीमेटिक फंड में काफ़ी ज़्यादा गिरावटें हो रही हैं। ख़ास तौर से अगर मैं डिफेंस की बात करूँ तो डिफेंस में के जो दो दो फंड हैं, H D F C defence fund और दूसरे नंबर पर Motilal Oswal defence index fund है। इन दोनों फंड वाले कंप्लेन कर रहे हैं कि भाई गिरावट हो रही है। यकीनन डिफेंस जितनी जल्दी रिटर्न्स दिया है, गिरेगा भी उतना ज़्यादा। ये बात तो तय है कि जो जितना ज़्यादा ऊपर जाएगा वो उतना ज़्यादा गिरेगा, ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन अक्सर ये हो जाता है। तो यहाँ पर आपको घबराने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये टेम्प्रोरी गिरावट है। तो देखिए बजट आने के टाइम पर ना Market में कुछ ना कुछ इंपैक्ट देखने को ज़रूर ही मिलता है, समझ रहे कि नहीं। आप पिछला रिकॉर्ड अगर उठाकर देखेंगे 2023 का, 22 का, 21 का, 20 का, इस तरह से आप रिकॉर्ड उठाकर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि हाँ भाई इस तरह से थोड़ा बहुत का इम्पैक्ट पड़ता रहता है, समझ रहे हैं। तो इससे आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप बिल्कुल बने रहें लॉन्ग टर्म के लिए। और एक बात और भी आपको याद होगा, जो इलेक्शन के टाइम पर जो कहानी हुआ था, समझ रहे कि नहीं, जो एग्जिट पोल वगैरह आए थे, उसके बाद जो चुनाव का जो गिनती वगैरह चल रहा था, उसके बाद क्या गिरावट हुई थी, आठ दस परसेंट तक के Market गिरी, लेकिन फिर Market रिकवर हुई। तो उन चीज़ों को आपको याद रखना है, यहाँ पर एग्जिट करने की, निकलने की कोई ज़रूरत नहीं है, समझ रहे हैं ना। उसके बाद एक बात यहाँ पर और भी याद रखने वाली है जो कि H D F C defence fund को लेकर है। इस फंड से अगर आप एच डी एफ सी के डिफेंस फंड से आप, आप अगर निकल जाते हैं ना, तो दोबारा आपको कुछ दिनों तक निवेश करने का मौका भी नहीं मिलेगा, क्योंकि 22 तारीख के बाद 23 तारीख से लगभग वहां पर एस I बंद भी हो रही है। जो मैंने वीडियो बनाया था जब सबसे पहले ये न्यूज़ आई थी तो मैंने इसको लेकर बिल्कुल वीडियो एक बनाया था जिसमें मैंने आपको ये इन्फॉर्म किया था। तो यहाँ से निकलने के बाद आपको नुकसान ये होगा कि भाई दोबारा आप निवेश भी नहीं कर पाएंगे। अब कब निवेश करने का मौका मिलता है कब नहीं, कब इसमें lumpsum ओपन होता है और एसआईपी ओपन होगा वो तो देखने वाली बात है। फिलहाल आप निवेश नहीं कर पाएंगे, ये तो तय है। दूसरी बात, अगर आप निकल जाते हैं तो आप अपना नुकसान करवा कर निकलेंगे भाई, कोई फ़ायदा नहीं है निकल कर। टेम्प्रोरी तौर पे ये गिरावट है, बजट वगैरह जो आता है तो अक्सर ऐसा हो जाता है, जैसा कि मैंने कहा है। बात रही मोतीलाल की, तो मोतीलाल वाला फंड से भी आपको निकलने की ज़रूरत नहीं है, आप बेफिक्र होकर वहां पर बने रहिए क्योंकि आप लॉन्ग टर्म के लिए जा रहे हैं और ये गिरावट बहुत ज़्यादा दिनों तक चलने वाली नहीं है। अब देखिए एक बात जो कि हम बराबर कर रहे हैं इस वीडियो में कि भाई पैसे बचा कर रखना है और lumpsum के लिए आपको, क्योंकि अभी निवेश के मौके आपको मिलेंगे, तो वो निवेश के मौके कब मिलेंगे इसका ये मतलब नहीं कि आपको छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस तक तारीख तक के जो है ना उस पैसे को बचा कर रखना है, नहीं। पॉसिबिलिटी ये है कि भाई तेईस तारीख के बाद market रिकवर होने लगेगी, तेईस जुलाई के बाद। तो आपको बचाने बचाने के चक्कर में ऐसा नहीं है कि आपको तेईस से आगे तारीख निकल जाए, मतलब बजट वगैरह आ जाए, सारी कहानी हो जाए और उसके बाद आप उन पैसों को बचा कर रखे रहें। तो इस बात का खास ध्यान रखना है। दूसरी जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है, देखिए अभी इन्वेस्टमेंट आपने डिफेंस के सेक्टर में, यकीनन इन्वेस्टर्स ने जो डिफेंस के सेक्टर में इन्वेस्टमेंट किया है ना भाई साहब, उसको देखने के बाद तो कुछ और ही महसूस होता है। तो आपने बहुत पैसे लगा दिए डिफेंस के सेक्टर में, या आपने किसी और भी सेक्टर में पैसा लगाया हो सकता है आपने एनर्जी में लगाया हो, मेटल में लगाया हो, केमिकल में लगाया हो, या फिर जहां पर भी आपने पैसे लगाया है, हो सकता है बजट आने के बाद उस सेक्टर को अगर अच्छा खासा बजटिंग, बजटिंग नहीं हुई, मतलब उसको अच्छे लेवल पर बजट नहीं मिल पाया, तो वहाँ पर ये हो सकता है कि वहाँ पर डाउनफॉल आ सकता है, समझ रहे हैं। तो ऐसे वक्तों में आपको, ऐसे टाइम में आपको घबराना नहीं है, आप अपना लंबे समय के लिए निवेश कर रहे हैं और इसीलिए मैं बराबर बोलता हूँ कि वहाँ पर आपको हो सकता है तकलीफ हो, क्योंकि थोड़ा डाउन, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर डिफेंस को ही ले लीजिए, आपने बहुत पैसे लगाया, लेकिन बजट में अगर सरकार की तरफ से इसका अच्छा ख्याल नहीं रखा गया, इसका अगर अच्छा ख्याल नहीं रखा गया डिफेंस का सेक्टर का, एग्जाम्पल के तौर पर इसको आप लेकर चलिए, तो क्या होगा, यहाँ पर थोड़ा सा डाउनफॉल आपको देखने को मिल सकता है। तो मैं बराबर इसीलिए बोलता हूँ कि आपको थेमेटिक फंड में, सेक्टरल एंड थेमेटिक फंड में बहुत ज़्यादा निवेश नहीं करना चाहिए, सिर्फ दस से पंद्रह परसेंट ही निवेश करना चाहिए, और ये भी ज़्यादा हो गया। अब दस से पंद्रह परसेंट का ये मतलब नहीं है कि आपका जो भी कैपिटल है उनमें से अगर चार अपनी पोर्टफोलियो में अगर आप सेक्टरल एंड थेमेटिक फंड रखते हैं तो आपको हर जगह पर, हर चारों फंड में, हर एक एक फंड में आपको दस से पंद्रह परसेंट, दस से पंद्रह परसेंट निवेश करना है। नहीं, सबसे पहले तो चार आपको रखना नहीं है, लेकिन अगर आप दो तीन रखते भी हैं तो इसी दस पंद्रह परसेंट में आपको दोनों फंड में निवेश करना है। मतलब दो सेक्टरल फंड है, दोनों सेक्टरल फंड में, दोनों सेक्टरल एंड थेमेटिक फंड में आपको इन्हीं दस से पंद्रह परसेंट में निपट जाना है, मैं ये कहना चाह रहा हूँ। तो फाइनली ये कुछ जानकारी थी जो कि मुझे लगा कि आप तक पहुंचाना ज़रूरी है। तो टेंशन यहाँ पर लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, बजट आने की वजह से ऐसा हो रहा है Market में, थोड़ी बहुत अभी और भी गिरावट रहेगी, बाकी कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। आप बिल्कुल लॉन्ग टर्म के लिए बने रहें। उम्मीद करता हूं कि ये video, ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। मैं फिर मिलता हूँ किसी नेक्स्ट एंड इंटरेस्टिंग video में। जब तक के लिए all the best, thank you, thank you for watching.